नमस्कार किसान भाइयों, मैं राजवीर हाजिर हूँ आपके अपने चैनल इंडियन फार्मिंग में। आज हम बात करेंगे पचास दिन बाद धान की फसल में किन किन फर्टिलाइज़र का उपयोग करना चाहिए जिससे हमारी पैदावार अच्छी हो। अगर आपकी फसल पचास दिनों की हो चुकी है तो आपके लिए वरदान है यह खाद। इन खाद को डालने से आपकी पैदावार पंद्रह से बीस परसेंट तक बढ़ जाएगी। तो किसान भाइयों, सही जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। किसान भाइयों, इस समय हमारे खेतों में बालियां निकलना पोटास और phosphorus के लिए हमें जीरो बावन चौंतीस की spray करनी चाहिए।
चाहिए।
तो इसमें phosphorus बावन प्रतिशत और potash चौंतीस प्रतिशत होती है। दोस्तों, जब आपके खेत में लगभग दस परसेंट बालियाँ निकल आई हों तब सबसे सही उपयुक्त समय होता है जीरो बावन चौंतीस का spray करने के लिए। इस समय spray करने से तने को मजबूती मिलेगी और बालियां अच्छे से विकसित होंगी और बालियां एक साथ पूरे खेत में बाहर आएंगी और दाने अच्छे से भरेंगे, चमकदार बनेंगे, क्योंकि इसमें पोटाश की भरपूर मात्रा रहती है। phosphorus तने को मजबूती देता है, फसल में पोषक तत्वों की पूर्ति करता है। तो जब बालियां निकलने वाली हों तब आप इसकी इस्तेमाल कर सकते हैं। किसान भाइयों, इसकी एक किलोग्राम मात्रा एक एकड़ में डेढ़ सौ लीटर पानी में घोल बनाकर spray करनी चाहिए। spray करते समय खेत में अच्छी प्रकार नमी होनी चाहिए किसान भाइयों, क्योंकि जब नमी रहती है तो इसके रिजल्ट ज़्यादा देखने को मिलते हैं। बालियां निकलते समय किसान भाइयों, आपने देखा होगा खेत में टिड्डे, पंखी, तितली की बहुत शिकायत देखने को मिलती है। यही तितलियां, पंखी हमारे बाली निकलते समय बालियों के ऊपरी दानों का रस चूस लेती हैं, जिससे उनमें दाने नहीं पड़ पाते हैं। उन दानों को खाली रह जाने की वजह से पैदावार कम हो जाती है। पंखी, तितली की रोकथाम के लिए किसान भाइयों आप इस्तेमाल कर सकते हैं एसीटामाइप्रेट बीस परसेंट की सौ ग्राम मात्रा या फिर थायोमेथोक्साम प्लस lambda cyhalothrin का जो मिक्स कॉम्बिनेशन आता है उसका अस्सी एम एल या फिर lambda cyhalothrin का चार पॉइंट नौ परसेंट वाला आप ले सकते हैं। इसकी ढाई सौ एम एल मात्रा का डेढ़ सौ लीटर पानी में घोल बनाकर spray करें। किसान भाइयों, अगर आप इन दोनों का spray आप बालियां निकलते समय कर देते हैं तो यकीनन आपकी पैदावार पंद्रह से बीस परसेंट तक बढ़ जाएगी। अगर आप हमारे ऐसे ही वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाले वीडियोज़ आपको मिलते रहें और हमारे वीडियो को लाइक करें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।